भारतिश जुन्ता पाटी किसान मोचा जिला द्वारा खरगोन शहर के टी आईटी परिसर में प्रदेश सरकार की किसान वेरोधी नितियों के हलाफ एकदिव से धर्ना प्रतशन कर आंदोलन किया गया इस मौके पर पूर्व विधायक बालकृष्ण पाटिदार भाजपा के जिला ध्यक्ष परस्टाम चोहान, नगरपाले का ध्यक्ष वपन कुमार और गौर सहेत जिले भर के पतादिकारी कारेकरता उपस्तित रहे पूर्व विधायक बालकृष्ण पाटिदार ने कहा कि भाजपा ने कल्याण कारी यूजनाये बनाई हैं, उससे बंद करने का श्रणेंद्र किया जा रहा है भाजपा कारेकरता उपन प्रतनिध्यू ने एक रैली निकाल कर जिला कलेक्टर का रहलाय पहुंचे और प्रदेश सरकार के विरोध में रमकर नार्यबाजी करती हुए राजपाल के नाम अपर कलेक्टर को ग्यापन सो पगया मतपरदेश के हमारे किसान मोर्चा की तरफ से पूरे मतपरदेश में जीला मुखेले पर धरना अंदोलन किया जाका और ग्यापन के माद्दम से राचिपाल महोदे को ग्यापन डिया के कलेक्टर के माद्दम सो देने के लिए आज सब लोग हम यहाँ पर आया है और उस ग् महिनेस उपर हो गया है अभी प्रक्रियाओं में उल्धा कर और जिस पकार से जितना लोन है वो रिडुमाप नहीं कर और किसानों को धोका देकर जिस पकार से जो कारविक की जारी है रोल रिडुमाप नहीं किया जा रहा है इसकी मांग हमने किये कि ततकाल इसको किया जाए सर्थे कई तरब की लगा लगा दिये रिडूमापी में इसकी भी हमने मांगे किसी पकार की कोई सर्था नियो दो लाग कर किसान का करजा माप हो और जितने वचन पत्र में जो कांग्रेस में वादे किये हैं विरोजगारों को जो पाँच चार अजार रुपे बत्ता देने की बात है बिजली बिल आधा किसानों से लेंगे हम यह भी उन्होंने वचन पत्र में दिया था यह सारी जो मांगे है उसको हमने आज इसके अपन के मद्दम से सरकार को चेतावनी दिये यह आप जिसको वचन पत्र के इसको पुरा नुबाव उसका पूरा किया जाए वरना ब पूरे मत्रदेस में किसानों को उपर 50,000 करोड से उपर का जो लोन है दो लाग रुपे के अगर गिंती करें और सिरु 5,000 रुपे का प्रावधान भी बजट में कर रहे हैं यह सरासर जनता के साथ में किसानों के साथ में कांग्रेस की जो सरकार का जो है दोगलापन है यह गलत है हम इस प्रकार की कारवे की निंदा करते हुए मांग करते है कि किसानों के साथ जो वादा किया है जनता का जो वादा किया है कांग्रेस सरकास को पुरा करें